नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में और दोस्तो हमारा आज का ये वीडियो आपका दिल खुस कर देगा दोस्तो कई भाई भेनों के कमेंट आ रहे थे कि सर कोई ऐसा तरीका बताओ कोई ऐसा वीडियो लेके आओ जो के हमें जिन्दिगी में कोई भूत प्रेत या सेतानी हवा नहीं पकड़े तो दोस्तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही पावरफुल और धमाकेदार वीडियो है दोस्तो वीडियो को इसके मत करना वीडियो को पूरा देखना अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करना चलते हैं वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले आपको एक बात बता दू कि मेरा येटूब पे आने का कोई मकसद नहीं था और दोस्तो जब तक मेरे गुरुजी जिन्दा रहे तब तक मुझे कहीं भखने की जरूरत नहीं पड़ी और जब से मेरे गुरुजी का स्वर्गवास हुआ तो मेरे गुरुजी ने मुझसे एक ही बात बोला था कि बेटा जिन्दगी में जितना हो सके उतना जन सेवा करना लोगों का भला करना तो दोस्तों उन्हीं की बात को ध्यान में रखते हुए उनका आदेश का पालन करते हुए और मैंने अपना यूटीब चैनल का बनाया कई भाईयों का कमेंट आता है कि सर आपको तो यूटीब का चैनल पहले से बनाना था लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ नहीं था मेरे गुरुजी थे तब तक मुझे कहीं कुछ करने की जरूवत नहीं थी दोस्तों ये भूत प्रेत बाधा बहुती एक बहेंकर बीमारी होती है जिस घर में लग जाए जिस ब्यक्ति पर लग जाए उसके जीवन को बरबाद कर दीती है उस घर की सारी बरकत खतम हो जाती है घर एक समसान बन जाता है ब्यक्ति का सर्वनास हो जाता है उसे ऐसी बहेंकर से बहेंकर बीमारीआं बना देती हैं दोस्तों ये घुद्प्रित की बीमारीआ कि इंसान चाहते हुए भी इससे निकल नहीं पाता है और दोस्तो इन चीजों से बचने के लिए हमने जो अपने गुरू से सीखा है वो इस चैनल के माध्यम से आप सभी तक पहुँचाने का प्रयास करते हैं आज का हमारा ये वीडियो बहुत ही पापरफल और धमागेदार वीडियो है दोस्तो वीडियो को पूरा जरूर देखना दोस्तो जब मैंने दुनिया में नजर पसार के देखा तो हम उमर के भाई बहन और एस भूत प्रेत बहिंकर बीमारी से इतने पीड़त हैं कि दोस्तो वही जानते होंगे कि विचारे अपने जिन्दगी को कैसे जी रहें एक बहन का मेरे पास कमेंट आता है जो जुन्योनों राजिस्थान से हैं दोस्तो उनका कहना है कि जो मेरे पास सैतन सक्ति रहती है उसका मेरे सरीर पर फुल कंट्रोल है अब दोस्तो लगाए कि सरीर तो विचारी बहन जी का है लेकिन कंट्रोल देव सक्ति उस पर करे हुए है वो अपनी मर्जी से ही चलाता है उसकी मर्जी चलती है बिचारी बहन कितनी परिशान हो रही है और उसने मुझे बारबार कमेंट किया है और मैं बहन की तरफ मुझे ख्याल भी रखना है उनकी ये समस्या भी जड़ से खतम करके ही छोड़ूँगा दोस्तों और ये मेरा दावा है और आज की वीडियो में बहन जी के पास अगर ये वीडियो पहुँच रहा है तो बहन जी भी इस वीडियो को ज़रूँद देखें मेरा आज का ये उपाय बहुती धमाकेदार और पावरफुल है इसका प्रियो करने से जिन्दगी में आपके उपर भूत प्रेत सेतानी हवा कभी भी नहीं आ पाईगी आपको कभी परिशान नहीं करेगी दोस्तों उस वपाय को करने के लिए आपको दो जड़ों की आवसकता होगी आपको दो जड़ ला करके तयार करनी हैं वो दो जड़ कौन सी हैं दोस्तों एक तो दोस्तों ये है ये जड़ दोस्तों काले धतूरे की जड़ है यह दोस्तो काले धातूरे की जड़ है आप कहीं से भी इसे प्राप्त कर लें लेकिन मैंने तो ये आपको दिखाने के लिए एक नया पॉधा मिल गया था काले धातूरे का तो उसका लिया है लेकिन आपको जितना पुराना हो सके उतना पुराने की जड़ निकाल करके प्राप्त कर लेनी है और दोस्तों दूसरी जड़ है सफेद आग की और दोस्तों इन दोनों जड़ों में से थोड़ी सी जड़ सफेद आग की और थोड़ी सी काले धतूरी की और दोनों को किसी काले कपड़े में बांद करके और अपनी दाहिनी भुजा में बांद लेनी है अगर महला हैं तो महला अपनी बाई भुजा में बांद ले मैं दावे के साथ कहता हूँ दोस्तो जिंदिगी में उसे भूत प्रित नहीं पकड़ेगा अगर होगा तो धीर धीर उसे छोड़ करके भाग जाएगा उससे इस जड़ से उस भूत प्रेत को इतना डर लगता है दोस्तों ये दोनों ही पौदे जो हैं भागवान संकर जी के बहुत प्रिय पौदे थे सफेद आग और काला धतूरा कहते हैं आग धतूरा खाने में तो दोस्तों ये दोनों ही जड़ बहुती चमतकारी और बहुती कारगर हैं अगर किसी भी व्यक्ति को भूत प्रेत की बाधा लगी है कितना भी खेलता भी क्यों न हो और वो भी अगर इन जड़ों का प्रियूख करेगा तो दोस्तों जिंदगी में उसे भूत प्रेत नहीं पकड़ेगा और दोस्तों आपको और बता दू कि जिस घर में सेतानी हवा का आवास है वो है अपने घर में सनवार की दिन एक लोंग का जोड़ा और एक कपूर की टिकी पर रखकर मेन दरवाजी के गीट पर जला दें और एक सब्ता में एक बार सनवार आता है दोस्तों एक सब्ता में एक बार इसका प्रियूख अवस्य करें जिससे आपके घर की सारी नेगटिव सक्तियां दूर हो जाएगी और आपके घर में भूत परित नहीं गुसेंगे दोस्तों ये दोनों ही उपाय मेरे कारगर हैं मेरे गुरुजी के बताई हुए हैं इनका प्रेयों को जरूर करें अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो फिलीज वीडियो को लाइक करना और चैनल को सस्क्राइब करना फर मिलता हुए एक धमाकेदार वीडियो लेकर तब तक के लिए नमस्कार